हेलो फ्रेंड वेल्कम टो इस्टडी अड्डा में आपका स्वागत है मैं अतुल सिंग आये दोस्तों सुरू करते हैं फिजिक्स पार्ट नाइन आज का पहला कोश्चन बिद्दूत आवेस के संदच्छड का जो नियम है इसकी खोज किस ने की थी दोस्तों बिद्दूत वाट्सन तथा बेंजामीन फ्रेकलिंग के दोबरा किया गया था तो राइट अंसर हो जागा बेंजामीन फ्रेकलिंग नेक्स्ट बैद्दूत आवेस को भंधारित करने के लिए प्रिक्ट अपकरड को क्या कहते हैं दोस्तों जो बैद्दूत आवेस को भंधारित करने के ये बिना उस पर आवेस के प्रयाप्त मात्रा जो है संजीत की जा सकती है तो वो कहलाएगा हमारा संधारित्र कि नेक्स्ट हृदय अस्पंद के दौरान बिद्दूत परिवर्तनों को रिकार्ड करने वाले उपकरण का नाम क्या है दोस्तो हृदय अस्पंद के दौरान बिद्दूत परिवर्तनों को रिकार्ड करने वाले उपकरण को हम इलेक्ट्रो कार्डियोग्राफ क्याते हैं वो इलेक्ट्रानों की वर्तुल गती है जहां दोस्तों द्रब्यों में चुमकत्यों के सुरोत ना भी क्यास पस इलेक्ट्रानों की कच्छी कोड़ी गती और इलेक्ट्रानों के अंतरिक चुमकी संवेग होते हैं तो द्रव्यों में चुम्बकत्व का कारड्ट हो जागा इलेक्टरानों की जो वर्थिल गती है वही तो ऑप्शन B नेक्स्ट विशममिष्रड से लोहे की परत को किस तकनीक से प्रिथक किया जा सकता है तो दोस्तों यह किया जा सकता है चुम्बकी करण के द्वारा जहां दोस्तों विशम मिस्ट्रड से लोहे के परत को चुम्बकी करण टकनीक से प्रिथक किया जा सकता है क्योंकि लोहा जो है एक चुमकी अपदार्त है जो चुमबक की और अकरसित होता है अता जब किसी चुमबक को हम विसमाग मिस्रड के पास लायते हैं तो लोहे की कतरन मिस्रड से निकल कर चुमबक पर चिपक जाती है तो विसम मिस्रड से लोहे के परत को हम चुमकी करण के द जाताया जाताः शमांतर दर्साय जाताए सणांतर लाइनों tomar लोग यानि समांतर की छेट्र को verde राइम सoftॉर स्वोगा कि निए यदि कोई दंड चुम्बक दो बराबर हिस्सों में काट दिया जाए तो प्रतेक टुकडे के धुरुवी सकती पर क्या प्रभाव पड़ेगा डूस्ति दीके इसे कंऊ चुंबक को दो बराबर हिस्समें काड़ देते हैं तो प्रतेक टुकड़ेक दुरुव शक्ति पर कुंझी प convenience रहेगा यानी वह अथ्यावत रहेगा क्योंकि क्या होगा स्वरी यदि किसी चुंबग को हम दो बराबर भागों में कार देते हैं तो प्रतेक भाग एक सुतंत चुंबग के बाते ब्यवार करने लगता है जिसमें एक सीरा उतरी दुर तता दुसरी दिरा दच्छडी दुरू होगा तो वो क्या होगा यह थावत रहेगा नेक्स्ट उपग्रा संचार के लिए कौन सा विद्दू चुंब के विकरण प्रियुक्त किया जाता है दोस्तों उपग्रा संचार के लिए सुचमतारंग जो है कि प्रियुक्त किया जाता है यानि उपागरा संचार के लिए सुचमतरंग जो विद्दू चुम्र के विक्रड है इसी को हम पर्यूक्त करते हैं तो राइट अंसर हो जागा सुचमतरंग नेक्स्ट निमनलिखित में से कौन सा विस्व का पहला लेप्टाप कम्प्यूटर बाजार में लाया गया का दोस्टों वह उस्व कंप्यूटर था इप्सन जहां दोस्टों 1981 में जारी किया गया यह विस्व का पहला लेप्टाप कंप्यूटर था तो राइट अंसर हो जागा इप्सन नेक्स्ट इंटरनेट से सुचना लेने के लिए किस अनुप्रियोग या अप्लिकेशन का प्रियोग किया जाता है है दूस्तों वो किया जाता है वे ब्राउजर का याnymi इन्टर नेट से ऑब तुम उसमें वे ब्राउजर करते हम इंटरनेट से सुचना लेने के लिएक है नेक्स को तुम को बूट करणे का क्या भी प्राए है दोस्तों मैंने इसमें 10-12 physics के question डाल दिये क्योंकि computer के question डाल दिये थे क्योंकि physics question वो तयार नहीं थे तो मैंने 10 question के बाद में यह 10-12 question में डाल दिया हूँ आगे मैं फिर आपके लिए physics के अगले part में मैं बाकी remaining जो physics important questions मैं वो ले करके आऊंगा next question computer पर आरोपीत ज्यादा तर जो तुरूटियां है वो किस कारड़ से होती है दोस्तों वो होती है क्रमदेश तूरूटी यानि programming error के करड़ जो भी programming करते हैं अगर उसमें कोई गलती होती है तभी computer जो है गलतीयां करता है otherwise computer से गलतीयां नहीं हो सकती तो computer पर आरोपीत ज्यादा तर जो तूरूटियां है वो programming error यानि कि क्रमदेश तूरूटी के करड़ होती है नेक्स कोश्चन ms excel डैस का अभिन अंग है दोस्तों ms excel जो है फो ms office का अभिन अंग है यानि office में कई काम होते हैं जैसे पत्र का प्रारूप तयार करना गड़ना करना सुचित्रित कार करना डाटाबेस तयार करना इमेल इत्यादी तो ms excel का ही अभिन अंग है ms excel जो है ms office का ही अभिन अंग है नेक्स्ट एक निबल कितने वीटों के बराबर होता है दोस्तों एक निबल में होते हैं चार बीट जहां तो यानि चार बीट को हम एक निबल कहते हैं और आठ बीट जो हमारा होता है वो एक बाइट के बराबर होता है तो एक निबल कितने वीटों के बराबर तो वह जागा हमारा चा दूसरी पीडी के कंप्यूटरों का काल क्या था यानि दूसरी पीडी के जो अप्रियोग जो है कि हम दिति पीडी के कंप्यूटरों में करते थे और वो कब हुआ था तो वो होगा 1955 से लिए करके 1964 तक दोस्तों आज की वीडियो में हमने बस इतना ही रखा है मैंने आपको बताया कि हमारा जो वीडियो है हमारा जो physics के question थे वो तह और नहीं थी इसलिए मनें आपको इसमें computer के question कुछ जाले जो important question थे हमने उसको ले लिए इसमें बाकि next question मैं physics आपको कराऊंगा बाकि अगर किसी भी topic से related अगर कोई भी आपके साथ issue हो या फिर कोई भी ऐसा important part जो आप चाते हैं कि मुस्पर discuss करें तो आप हमें comment box में comment करके बसा सकते हैं हम उस पर जो है कि एक अलग से आपको video provide कराएंगे दोस्तों railway का exam काफी नजदीक है आपको पता है कि railway जाई की exam हो रहे हैं और most probably chance है कि June last year July first week से हमारे NTPC railway exam भी start हो जाएंगे तो दोस्तों मैंने आपको इसी लिए मैं इसी को लेकर करके railway को लेकर करके हम जो है किसी के point of view से अपने video को आपको provide कराते हैं क्विक रिवीजन के लिए आपको questions देते हैं जो कभी ने कभी आपके exam में पूछे गए हैं तो दोस्तों मैंने इस सीरीज में आपको history के पूरे question करा दिया है quality पूरा complete करा दिया है, geography मैंने पूरा complete करा दिया, फिर मैंने biology करा है और अभी मैं आपको physics के question लेकर के चल रहा हूँ दोस्तों physics का most probably chance है कि एक video में और आपको provide कराऊंगा, after that we will discuss chemistry और दोस्तों इसके बावजूद भी, अगर आपको लगता है कि कोई topic आपको छूट रहा है, तो प्लीज हमें comment box में comment करके बताएं, हम उसे आपके लिए अगले video में लेकर के जरूर आएंगे तो दोस्तों अगर अभी तक आपने हमाले चैनल के सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल के सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि आने वाले नहीं वीडियो को notifications आपको मिलते रहें और अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आती हो तो उसे like करें, पसंद ना है तो उसे dislike करें, comment करें और अपने दोस्तों के साथ share करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, जाहिन